स्वागत है आपका today current affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। हलवा समारोह निम्नलिखित में से किस घटना से संबंधित है? ए. स्वतंत्रता दिवस समारोह, बी. बजट तैयार करने की प्रक्रिया, सी. गणतंत्र दिवस समारोह, डी. राष्ट्रीय महिला दिवस। आंसर बी. बजट तैयार करने की प्रक्रिया। एक्सप्लेनेशन। अंतरिम केंद्रीय बजट 2024 के लिए बजट तैयारी प्रक्रिया के अंतिम चरण को चिन्हित करने वाला हलवा समारोह 24 जनवरी 2024 को नॉर्थ ब्लॉक में हुआ। अगला प्रश्न।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने हाल ही में किस राज्य में खोडलधाम ट्रस्ट कैंसर अस्पताल की आधारशिला रखी? A गुजरात, B Rajasthan, C Maharashtra, D Andhra Pradesh. Answer A गुजरात। Explanation. केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया और गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने हाल ही में राजकोट में खोडलधाम ट्रस्ट कैंसर अस्पताल की आधारशिला रखी। इसका निर्माण श्री खोडलधाम ट्रस्ट राजकोट की ओर से किया जा रहा है। इससे पहले पीएम मोदी ने अस्पताल के शिलान्यास समारोह को वर्चुअली संबोधित किया था। अगला प्रश्न।
जनवरी 2024 में भारतीय वायुसेना के साथ अभ्यास डेजर्ट नाइट में किन देशों ने भाग लिया? ए. फ्रांस और चीन, बी. फ्रांस और अमेरिका, सी. फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात, डी. यूएसए और यूएई। आंसर सी. फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात। एक्सप्लेनेशन। भारतीय वायुसेना ने 23 जनवरी 2024 को अरब सागर के ऊपर फ्रांसीसी वायु और अंतरिक्ष बल और संयुक्त अरब अमीरात वायुसेना के साथ अभ्यास डेजर्ट नाइट का आयोजन किया। अगला प्रश्न।
सत्र 2022-23 के लिए बीसीसीआई अवार्ड 2024 में पॉली उमरगर अवार्ड किसने जीता? A Ravichandran Ashwin, B शुभमन गिल, C Mohammed Shami, D Jasprit Bumrah. Answer B शुभमन गिल। Explanation. बीसीसीआई पुरस्कार 2024 की घोषणा कर दी गई है। इस बार यह अवार्ड फंक्शन को हैदराबाद में आयोजित किया गया। सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर पुरुष के लिए दिया जाने वाला पॉली उमरगर अवार्ड शुभमन गिल 2022-23, जसप्रीत बुमराह 2021-22, रविचंद्रन अश्विन 2020-21, मोहम्मद शमी 2019-20 ने जीता। यह अवार्ड शो चार साल बाद आयोजित किया गया। पिछली बार इसका आयोजन साल 2019 में किया गया था। अगला प्रश्न। इस वर्ष गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि कौन है? A Joe Biden, B Abdel Fattah al Sisi, C Rishi Sunak, D Emmanuel Macron. Answer D Emmanuel Macron. Explanation. इस साल गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में फ्रांसीसी राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रॉन कर्तव्य पथ पर गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल हो रहे हैं। ये छठा अवसर है जब किसी फ्रांसीसी नेता को मुख्य अतिथि के तौर पर आमंत्रित किया गया है। गौरतलब है कि भारत इस वर्ष अपना पचहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहा है। पिछले साल मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतह अल सीसी मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए थे।